नंसकार दोस्तों मैं हूं अशोख शेरा और आप इस वक्त मेरे Facebook लाइव से जुड रहे हैं यकीनमानिए मैं कस्मीर नहीं बारमेर में ही कहड़ा हूं बारमेर का इस वक्त का नजारा किसी hill इस्टेशन या यूं कहें कि जमू कस्मीर से कम नहीं है आज सुबह से ही इतना घना कोरा है कि पूरा बाडमेर कोरे की चपेट में आ गया है और थोड़ी ही दूर एक दूसरे व्यक्ति को देख भी नहीं सकते हैं मैं बाडमेर शहर के एक ऐसे इस्तान पर खड़ा हूं जहां से पूरे बाडमेर शहर का नजारा आपको नजर आएगा बहुती सांदार नजारा यहां बाडमेर का है आप अगर किसी हिल इस्टेशन जाने की सोच रहे हैं तो या सर्दियों में इस सीजन में बाहर की घूमने की जाने की सोच रहे हैं तो मत जाये क्योंकि बाडमेर आज किसी पिकनिक पॉइंट से कम नजर नहीं आ रहा है बहुत ही शांदार यहां पर नजारा है आप देख सकते कि कितना गना कोहरा यहां बाड़मेर में हैं और गजब की ठंड पड़ रही है एक सर्दी ने वापीस अपनी बाड़मेर में बड़ोत्री सर्दी की हो गई है और व करना कोहरा है कि अब जैसे जैसे दिन डल रहा है बागी बड़ सूरज बाहर निकल रहा है तो कोहरा देर देर कम हो रहा है लेकिन कोहरा अभी इस वक्त की बाद करें तो अभी भी कोहरा जबर दस्त बाड़मेर में च्छाया हुआ है मैं आको पूरा नजारा दिखाउंगा यहां से आप देख सकते हैं कि यह बार्डमेर काई नजरा है दूर दूर तक आपको कोहरे के अलावा कुछ भी नजर नहीं आ रहा है बार्डमेर के सांदार दर्शे को सभी लोगों को दिखाने के लिए एक बार इस वीडियो को शेर कर देखे साथी जितने भी दर्शा के इस वक्त देख रहे हैं इस बार्डमेर के सांदार विहंगम दर्शे को सभी लोगों तक पहुँचाने के लिए आप शेर करें तक की ज्यादा से ज़दा लोगों तक बार्डमेर का इस शांदार दर्शे पहुँचे यकिनन सर्दी बहुत है और सर्दी के साथ साथ जो ये मौसम बना हुआ है कोहरे का वो वाकई में एक किसी हिल इस्टेसन या किसी आपने यूँ कहें जमू कस्मीर से भी का जैसा ही यहां नजारा इस वक्त आप लोगों को नजर आ रहा है पहाड़ों की बात करें तो आप लोगों को मुझे भी नजर नहीं आ रहे है तो नजर यहां से कुछ भी नहीं आ रहा है आप देख सकते हैं और एका एक जो वहनों की रिलम पेल रहती है वो भी कम नजर आ रही है लोग सड़कों पर नहीं निकल रहे है इतनी ठंडी यहां पर आज जबर्दस सर्दी पड़ रही है कि पूरे बाड़मेर में कोहरा ही कोहरा चाया हुआ है यह आज सुबह से हलांकि कल रात को ठंडी हवाय थी हलका सा कोहरा था लेकिन आज सुबह से ही कोहरा इतना तेज है अब थोड़ा कोहरा कम हुआ है लेकिन आज सुबह एक बार ऐसी इस थी थी कि आदमी सड़क पर क्या है ये नजर नहीं आ रहा था तो इस दर्शे के सभी लोगों तक पहुँचाने के लिए और मैं आपको ये बदा दूँ कि इस सीजन का इस सीजन का ये सबसे गना कोरा आज ही आया है इस सर्दी की सीजन का ये पहला कोरा है जिस जहां मैं खड़ा हूँ वहाँ पर जबर्दस्थ ठंड पड़ रही है और कोरा इतना तेज है कि यहां से आपको देखी कुछ भी नजर नहीं आ रहा है काफी दूर दूर तक अब देदरी जैसे से कोरा कम हो रहा है उसी के साथ ही ठंडी हवाय है वो तो सुरूच चली रही है यहां इतनी जबर्दस्थ ठंड पड़ रही है कि आदमी यहां खड़ा भी नहीं रह पाता है आप देख सकते हैं कि कितनी जबर्दस्त यहां से थन पड़ रही है और कोहरा है वो खत्रनाक है जबर्दस्त तरीके से यहां कोहरा आपको पूरे बाड़मेर को इस कोहरे ने डेक लिया है आपाटियो से लिए से बात करते हैं कि आज कोहरे की क्या स्थती है क्या नाम है आपका पुर्खाराम क्या स्थती है कोहरे की अजह को रहा है इस तीजर पर पहली बार इतना जएदा को रहा है तो यहीं आप रहते हैं कहीं दूर से आई है यहीं रहते हैं आप अबने गेट सुबह खोड़ा उस टाइम क्या स्थिती थी तो देखा में आठ शाड़े आठ नौ बस तक लोग जब वहान लेकर जा रहे था लाइट है चालू करके जा रहे थी घर से आया था दुकान के लिए बहुत को रहा था इसलिए घर की लाइट चालू भी थी ठंड भी है बातकर तो उनका कहना है कि आज सुबह इतना कोहरा और तनी ठंड थी कि लोग अपने घरों में अभी भी देखी आप 11 बजने को आया लेकिन लोग अभी भी अपने घरों में कैद हैं लोग बहार नहीं निकल रहें मार्केट आदे से ज्यादा बंद बड़ा है तो एक बार आप समय समय पर हमारे फ्रतेख वीडियो को प्रतेखबर को शैर करने उसके लिए मैं आप सभी को तहहीं दिल से धन्यवाद सुक्रिया अदा करना चाहूंगा और अभी आप लोग जितने देख रहें एक बार वीडियो को शैर करें comigo को शानदार बहुत-बहुत श्तैने